नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे एटी उप चैनल फ्रैक ब्रदर्स पे मैं हूँ आपका दोस्क और आज की इस वीडियो पे हम बात करने वाले हैं पर्फ्यूम मेकिंग के साथ जुरे गए कुछ कोल कॉंसेप्स के बारे में जिनके बारे में जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है अगर आप पर्फ्यूम में इस्तेमाल करने वाले जो चीजे हैं उनकी मात्रा को समझना चाहे तो इनकी एप्लिकेशन के बारे में अर्थाध किस मात्रा में इनको हम डाले क्यूं डाले यह सब अगर आपको जाना है तो ये वीडियो आपके लिए suitable है तो main topic में जाने से पहले दोस्तों कुछ सवालों के जबाब मैं देना चाहूंगा जो मुझसे सबसे ज़्यादा पूछा जाता है First question, मेरा primary profession क्या है? मैं क्या करता हूँ? So presently I am working as a consultant perfumer, a freelancer and I am working with many companies बहुत सारे companies हैं जिनके साथ मैं freelancer perfumer के तौर में, एक सलाकार perfumer के तौर में मैं काम करता हूँ मैं किसी का employee नहीं हूँ directly पर मैं जो चीजे बनाता हूँ, मैं जो perfume की design करता हूँ ये मैं उनको बताता हूँ, मैं उनको बेचता हूँ एक तरह से company जो perfume जो commercial तौर पर develop करती है उसमें इस्सेमाल होने वाले chemicals की जो balance है वो कैसे ताई किया जाए उस type की जो information है, जो advices है ये मुझे से लेते है तो ये है मेरा primary work and the secondary work which I do is the dealing of aroma chemicals तो ये भी एक तरह से perfume making field का ही एक जुरा हुआ हिस्ता है अब दूसरा एहम question ये है कि perfume making क्या घर बैठे सीखा जा सकता है तो दोस्तो honestly बताऊं तो perfume making घर बैठे के करना बहुत ही मुश्किल है यूँकि बहुत सारे चीजे है जिनको आपको सूपना होता है, पढ़ना होता है और आमने सामने बैठ के experiment करना होता है तब जाके आपकी जो गलतिया होना है या फिर आप जिस तरह से चीजों को बना रहे है उसमें क्या और add करना है ना करना है ये आपको बताया जा सके ये है reality कि अगर आपको perfume making सच में completely सीखना है तो आपको आमने सामने होना होगा उस वेक्ति के साथ जिसको ये subject आता है अब अभी अगर आप एक perfumer के साथ जुरे हुए नहीं है या फिर आपको अंदाजा नहीं है कि क्या करना है आप मश्वारा लेके कुछ करना चाहते है तो ये भी possible है पर इसमें success rate जो है ये थोड़ा कम है क्योंकि हर दूसरे वेक्ति की understanding कुछ और होता है तो camera के इस पार में मैं कुछ बोल रहा हूँ और उस पार आप क्या कर रहे हैं वो मैं देख नहीं सकता तो in that case अगर आप गलती करेंगे तो मैं समझ नहीं पाऊंगा पर मैंने एक perfume making का course अभी रखा है online में भी है ये course इस course को आप join कर सकते है जहाँ पर perfume making मैं सिखाता हूँ 5000 रुपय में लेता हूँ 10 class में offer करता हूँ ये कोई 1, 2, 3, 4 formula सीखने वाली class नहीं है यहाँ पर perfume की जो foundation है किस तरह से एक perfume को design किया जाता है क्या structure है कैसे हम chemicals को select करते हैं इनके बारे में detail आपको मिलेगा So it's a basic foundation course which you can join total number of classes are 10 and the fees of this course is 5000 only तो इसके बारे में अगर आपको कुछ जानना है तो मेरे जो number है इस number में आप call कर सकते है या फिर WhatsApp कीजिए तो अब topic में आते हैं दोस्तों के एक perfume की top note, middle note, base note में जाने वाली चीजों को हम कैसे तैक करते है देखे natural perfume में इस तरह की जो काम है अर्थात essential oils को या फिर अत्तर को जोर के जो mixed चीजे बनती है उनका तो एक guideline पहले एक video पे मैं बोल चुका हूँ अभी जो मैं बोलने वाला हूँ ये commercial perfumes के लिए है तो यहाँ पे basically top note पे essential oils के साथ साथ जो alcohols होते है monoterapine alcohols एक तरह से समझ लेजी इन alcohols को हम इस्सेमाल करते हैं तब monoterapine क्या है, siscuterpeine क्या है इनके बारे में बाद में आपको बताऊंगा अभी आप समझेए कि perfume money में जो chemical है ethanol ये जो last में oil, oil, oil लिखा गया है ये सारे चीज़े alcohol है तो ये alcohol वाले जो चीज़े है इनको लेके जोड़ा जाता है essential oil के साथ top note के लिए खास तौर पे क्यूंकि top note में एक flow हमें मिलता है, एक diffusion मिलता है एक boost, एक oomp आता है जिसके लिए essential oils और chemical दोनों mix होके रहते है फिर आता है हमारा meat note meat note पे खास तौर पे अगर natural कुछ चीज़े डाले तो absolutes या फिर जो resinoids है वही चीज़े डाला जाता है फिर भी resinoids base में actually जाने वाले है meat में उतना ज़्यादा काम नहीं करते और जो alcohols है जो monotermin class के भी हो सकते है syscutermin class के भी हो सकते है इस type के alcohols को हम रखते है और जो base है उस base में भी वो oil जो है alcohols है वो डायते हैं उसके साथ अगर आप चाहे तो जो acetate type की जो चीज़े है उसको रख सकते है या फिर जो भाड़ी molecules होते है खास तोर पर गैलक्सुलाइट, ISO, ISO, ISO पर ये सारे चीज़े हम डालते है तो ये भाड़ी हलका ये बात क्या है ये समझी अच्छी तरह से जो भी चीज़े हम इस्सेमल करते है जो भी chemicals डालते है इंसान के बनाए गए चीज़े है सिंथेटिक केमिकल नेचर में प्रकिती में जो बनता है वो है नैचरल केमिकल्स तो ये सारे केमिकल्स की एक molecular weight होता है chemicals की अनू होता है जो molecules है तो उस molecule का ही एक molecular weight होता है जैसे phenylethyl alcohol 112, 122 के आसपास है वैसे ही गैलक्सुलाइट की molecular weight कुछ 250 के around या फिर 250 से थोड़ा ज़्यादा है 258 ऐसा कुछ तो ऐसे जो चीज़े हैं दोस्तों इनकी जो molecular weights है इनको देखके ही हम समझ जाते हैं कि ये टॉप में जाएगा पिरमीड में जाएगा या बेस पे जाएगा टॉप में जाने वाले चीज़े lower molecular weight के होते हैं हलके होते हैं जैसे 100 से लेके मान लीजिए 150-60 तक जाने वाले चीज़े ज़्यादा तर top node में आती हैं फिर जो mid node वाली चीज़े हैं वो आती हैं उनसे थोड़ा भारी molecules और बेस में जो जाएगा वो बिल्कुल भारी भारी चीज़े हैं यह musk emirate, musk ketone, musk xylol यह सब जो चीज़े हैं इनका molecular weight देखना गैलक्सलाइड आएएसे उपर यह सब जाके google में जाके चेक कीजिए molecular weight सारे 200 के उपर मिलेंगे कुछ-कुछ चीज़े 300 सारे 300 में मिलेंगा और एक बात जानके चलिए जितना molecular weight जादा होता है उतना ही उस material की खुछबू आपके नाक में अच्छी तरह से आती नहीं है because human nose is less sensitive to heavier molecules it is more sensitive to the lighter ones जैसे phenyl ethyl alcohol आप सुखेंगे दुरंद आपके सर पकड़ लेगा या फिर आपके सर में जाके एक हिट करेगा the same thing also happens with the lower molecular weight aldehydes जैसे C9, C7, C8 बहुत शार्प है इन aldehydes के खुछबू वही पर आप aldehyde 14, 16, 17 यह सब चीजों को देखिए they are heavy molecules और यह top node में आते भी नहीं है उस तरह से basically उनकी जो role होता है यह top से लेके mid के बीच transition में रहता है या फिर top में थोड़ा बहुत उनका एक playfulness देखा जाता है तो molecular weight एक बहुत ही एहम मुद्ध है that is number one point second point is odor strength odor strength क्या है मान लिजीए मैंने एक भाड़ी molecular weight वाला चीज़े ही लिया है पर उसकी odor strength जो है अगर उसकी odor strength medium या फिर low है sorry दोस्तों मतलब थोड़ा सर्दी जुकाम है तो मेरा voice कभी कभी चोक हो रहा है तो आशा करता हूँ कि जो भी issues आएगा इसको आप overlook करेंगे तो odor strength में हमें खास तोर पर देखना होता है कि odor strength एक molecule की क्या है high है, medium है या low है basically जो low odor strength वाले चीज़े है जो molecules है उनको dilute नहीं किया जाता directly इस्तिमाल किया जाता है जिनके odor strength high है या फिर medium है उनमें कुछ dilution कभी कभार इस्तिमाल होता है नहीं भी होता है mostly और जो higher dimensions के चीज़े है जो मतलब बहुत ही high odor strength वाले है they are need to be diluted first before using any solution ऐसा नहीं है कि मैं अगर बत्ति का काम कर रहा हूँ तो मुझे इनका dilution का जरूरत नहीं है direct डालो बहुत खुश्बू और powerful आएगा ऐसा नहीं है यह सब करेंगे तो चीज़े बरबाद हो जाएगा एक note दूसरे note पे हावी हो जाएगा तो जैसे माल लीजिए आईबीक्यू एक material है या फिर आईबीक्यू तो बहुत लोगों नाम नहीं चुना होगा मैं एक कॉमन सा नाम बोलता हूँ आपको aldehyde aldehyde c10 जो रोजी combination में हम इस्सेवाल करते है aldehyde c10 की recommended use at 10% उसकी जो solution आप बनाएंगे उस solution को आपको 10% मनाना है उसका मतलब है कि 100 भाग में aldehyde रहेगा 10 भाग और बाकी जो 90 भाग है यहाँ पे आप कुछ solvent डालेंगे चाहे वो DPG हो, DEP हो, DOP हो इथानॉल हो वो भी एक solvent है तो कोई भी एक solvent डालके उसको पहले इस percentage में आप लेके आईए फिर जो solution आपका बना, percentage वाला वहाँ से लेके आप drop by drop या फिर जो gram के हिसाब से आपका है उस हिसाब से आप चीजों को डालिए तो पहले हम molecular weight को देखके तै करते हैं कि कौन से चीज कहाँ पे जाएगा फिर हम ये देखते हैं कि उनकी odor strength क्या है तो odor strength को देखके हम उसके dilution को सही करते हैं फिर diluted solution को हम इस्सेमाल करते हैं अब मान लीजिए एक perfume की top note में मैं bergamot oil को थोड़ा रख रहा हूँ उसके साथ मेरा linalol है और geranial है तो यहाँ पे मैंने देखा के two parts of linalol के साथ one part of geranial and half part of bergamot oil को डाल ले से मेरा जो बनता है ये structure मुझे एक अच्छा एक nimbu या फिर nimbu के साथ floral चीजों की जो एक vibe है ये मिला के मुझे combination दे रहा है which is a good top note to my consideration तो ये मेरा बन गया top note अब middle note पे मुझे मान लीजिए कुछ oody aroma चाहिए तो मैंने वहाँ पे sandalute के type से दो-तीन chemical ले लिया जैसे polycentol ले लिया मैंने firstcentol को ले लिया firstcentol का odor strength बहुत high है तो उसको मैं पहले dilute कर लूँगा 10% वाला firstcentol को लेके मैं उसको थोड़ा बहुत इस्सेमाल करूँगा इस solution तो यह होता है odor strength को balance करके फिर अपने notes के पसंद के अनुसर उसको सजाना फिर base की जब बात करेंगे जहां से perfume में ठैराओ आता है fixation आता है longevity आता है वहाँ पे mainly रहता है भाड़ी अर्थत heavy molecular weight के चीज़े और इनकी odor strength ज्यादा तर शेत्रों में अगर देखा जाए तो medium से लेके low ही आता है high odor strength वाले चीज़े base में नहीं जाते खास तोर पे combinations में variation कभी कभी होते है पर जो general चीज़े हैं मैं बोही बोल रहा हूँ आपको तो यह है एक basic structure जहां पे आपको molecular weight देखना है फिर आपको देखना है उसकी odor strength क्या होता है उस हिसाब से आप एक structure को बनाईए अब यह piece of information आपको कहां मिलेगा कि एक material की और फिर एक molecule की molecular weight क्या है जैसे एक chemical का मैं नाम लेता हूँ geraniole उसके बारे में अगर हमें जानना है कि geraniole की molecular weight क्या है कहां से जानेंगे simple thing है Google में जाएए लिखिए geraniole molecular weight लिखिए अब search दीजिए बहुत सारे websites के आपके पास reference आएगा किसी भी एक reference में जाएए ऐसा भी हो सकता है कि Google ने directly geraniole बनाने वाले company के website में आपको direct कर दिया हूँ forward कर दिया है वहाँ पे तो आप वहाँ पे भी खोल के देखिए उसकी odor की profile जो है वो लिखा गया होगा और molecular weight जो है वो mention किया गया होगा देखके आप समझ जाएए कि आपको कहां पे उसको डालना है और ये जो हिसाब है कि भारी चीजे हलके चीजे इनकी जो balance है ये relative है अर्थात अगर हम हलके चीजों के तौर में जिनको लेने वाले है उनके molecular weight मान लीजिए 100, 120, 130 के आसपास है तो वहाँ पे उस respective हिसाब से भारी चीजे होता है 170, 180 के ओर से जो चीजे आएगा वो पर जहाँ पे मेरा पहला, first जो top note वाला चीजे है वही start होता है 170 के उपर से वहाँ पे फिर mid note में आ जाएगा 210, 215 वाले चीजे फिर base में आएगा 300 के आसपास के चीजे तो ऐसा मत सोचके चलिए के 100 से लेके 200 के बीच मतलब top note या फिर middle note या फिर base note ऐसा नहीं है ये एक हिसाब के अनुसार है हलके चीजे फिर भारी चीजे अब इसमें आप कौन से factor को हलके समझ रहे हैं कौन से factor को भारी समझ रहे हैं ये आपको खुद टै करना पड़ेगा अब इन order में इन चीजों को बैठाने के बाद question ये आता है कि ये क्या बैठाने से ही perfume बन जाएगा फिर further dilution उसमें क्या लगेगा या नहीं तो देखी इसके आगे इस raw concentrate को dilute हमें नहीं करना है ये जो raw concentrate बनाना ये ही है आपका fragrant soil या फिर perfume इसको अगर मैं इसी हालत में अच्छी तरह से shake करके छोड़ देता हूँ maturity period के लिए मान लीजिए 21 days के around तो ये मेरा concentrated perfume बनेगा अब इसको अगर मैं alcohol के साथ ethanol के साथ mix करके bottle में डालूँगा तो ये spray बनेगा इसको मैं deep oil के साथ मिला के इस्सेमाल करूँगा तो ये अगरबती perfume बनेगा इसको मैं और किजी एक solvent में जैसे DPG हो गया या फिर APB में थोड़ा dilute करके मैं इससेमाल करूँ वो मेरा इत्तर बन सकता है dilute ना भी करूँ तो भी वो एक इत्तर है तो ये एक basic conception है तो ये मत सोचना के body perfume के formula कुछ और अगरबती perfume की formula कुछ और ऐसी बात नहीं है जितने भी बरे-बरे companies आपको मिलेंगे केलकर या फिर जो भी हम brands के रेडिमेट जो oils fragrance oil लाते है ना उनमें सिर्फ fragrance oil लिखा गया होता है कभी नहीं लिखा होता है फ़र अगरबती फ़र ये फ़र वो नहीं ये fragrance oil बनाते है अब fragrance oil को लेके हम जो भी करते हैं ये हमारा बात है ये हम अपने हिसाब से करते है अपना choice या फिर अपना काम के शेत्र के अनुसार तो ये होता है दोस्तो basic dimensions of perfume making ये जो pieces of information मैंने अभी आपको शेयर किया ये कई सारे videos में कई सारे YouTuber ने आपको बताया होगा या फिर आपको मिलेगा इन सारे चीजों के बारे में और मुझे ये information तोड़ा scattered लगा था तो इसको मैंने sum up करके आपको present किया अभी तो दोस्तों इसके आगे मैं आप सभी को एक friendly warning देना चाहता हूं कि YouTube में available हर एक perfume related video को trust मत कीजिए don't just believe in any random content you came across most of the videos are nonsensical and absolutely baseless मैं ऐसे videos आजकल देख रहा हूं कि जहां पर लोग बोल रहे हैं कि तीन चार essential oils को मिलाइए थोड़ा बहुत aroma chemical एक दो नाम ले रहे हैं इनको डालिये फिर आप Galaxolide IOC उसी उसी पर थोड़ा इस्सेमाल कीजिए ये आपका perfume बनेगा तो कोई base नहीं है, कोई logic नहीं है Q करना है इसका कोई logic नहीं है हाँ ये अच्छा लगता है इसको mix करो ये अच्छा लगता है इसको mix करो ये सूंक सूंक के काम किया नहीं जाता इस तरह से जो खुश्बू की profile है ना उसको पहले मन में सोचा जाता है अब उस दिन perfumer बनेंगे जिस दिन आपकी perfume bottle में बनने से पहले आपके mind में बनेगी, आपकी imagination में बनेगी अगर आप सारे चीजों को सूंक के बनाने के लिए बैठेंगे ना तो उस समय में आपका जो नाक है यह off हो जाएगा almost क्योंकि आपने आपकी नाक को थका दिया है सारे different molecules को smell करके तो जैसे हम cooking के दौरान देखते हैं कि जो लोग खाना पकाते हैं उनको खाने में उतना मतलब ज़्यादा उनका quest नहीं रहता क्योंकि they are exposed to the different kind of aromatic substances which are there in your kitchen तो the same thing happens in perfume making चीजों को सूंकते हैं और उन्हें मिक्स करते हैं अब पहले सूंक लीजिए दो तीन दिन से उन्हें को study कर लीजिए जान लीजिए पेपर स्टिप में लगा के उनको sense कर लीजिए फिर जब perfume बनाने बैठेंगे तब हर एक step में नहीं सूंकना है तब चीजों को mix कीजिए पूरा process को cover कीजिए उसके बाद जाके उसको सूंकिए और जैसे वीडियोस में ये लोग ज्यादा तर वीडियोस में मैं देखता हूँ कि बताते रहते हैं कि ISOE, Super, Galaxolite, Musk Embrate हर जगा पे जाने वाले है तो ऐसा कुछ है ही नहीं ऐसा कोई concept ही नहीं है ये कोई rituals नहीं है कि किसी बाबा ने कहे दिया कि आप इसको डालो तो आपका perfume अच्छा बनेगा ये कोई मतलब नुसके भी नहीं है इस आपका perfume बनने से पहले ही वो over इस्सिमाल of chemical के लिए नश्ट हो जाता है कुछ हद तक आप सही ले जा रहे थे अब ritual के तोर में आप चीज़े आड़ कर रहे है फिर वो आड़ हो जाएगा फिर जो natural एक flow मिलने वाला था वो मिला ही नहीं लास्ट में जाके तो सचेतन हो जाएए दोस्तों awareness को आप बढ़करार रखिये तो अभी कुछ kits है दोस्तों fixative वाले kits जो हमने आपके लिए खास तोर पे सजाया है design किया है तो इनके बारे में थोरा सा मैं बात करना चाहूंगा और देखिये इस बरे picture को यह मेरे dealer साप ने मुझे दिया है he is a very nice person and a true gentleman तो वो चाहते थे के यह printout मैं आपको दिखाऊ हूं यह उनका दिया गया है तो रोशनी के लिए I think तोरा reflection भी issues आ रही है it has the detail about fixatives, the four different fixatives which we are supposed to provide sweet fixative, oody fixative musky fixative, aquatic fixative तो यह चार तरह के fixative है, तो पहले आते हैं sweet fixative में, यह है sweet fixative की चार, देख लीजिए चार चीज़े आपको दिया जाएगा ethyl vanillin 10% का एक solution 25 gram का, ethyl maltol 10% 25 gram का, याद रगना ethyl maltol, honey जो होता है न, madhu उसकी aroma मिलता है, honey like aroma, ethyl maltol, बहुत बढ़िया चीज है sweet number 10%, 25 gram methyl ion 100%, उसका मतलब यह है कि methyl ion को dilute नहीं किया गया है गारा हालत में आपको दिया जा रहा है 25 gram, total मिला कि इस कीट की कीमत है 600 रूपे, 600 उसके बाद आता है यह उडी वाला किट, देखिए यहाँ पर है ISOE super, forcentol, kumarin तीन चीज़े ISOE super जो है यह गारा हालत में आपको मिलेगा 100%, 25 gram forcentol की आपको diluted solution मिलेगा 25 gram, kumarin की diluted solution मिलेगा 25 gram इस किट की प्राइस है 550 रूपे, 550 फिर यह आता है musk की fixative musk वाले चीज़ों की musk emberate, muskitone, musk xylol, galaxolide musk emberate है 100%, गारा हालत में आपको मिलेगा 25 gram muskitone वो भी 100% में आपको 25 gram musk xylol, 100% में आपको 25 gram galaxolide, 100% में आपको मिलेगा 25 gram यहाँ पे सिर्फ galaxolide जो है वो ही आपको liquid substance के तौर में मिलेगा और यह सारे चीज़े 100% का अर्थ है यह सारे crystal से आपको crystalline format में ही मिलेगा इस है all nitrogenous musk याद रखना दोस्तो musk emberate, musk ketone, musk xylol जो भी यह nitrogenous musk जो है, जिनके molecules में nitrogen हैं खास तौर पे carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen की bond है इन्हें अगर आप, आपके perfumes में इस्तिमाल करते हैं, तो वहाँ पे color को लेके issue आ सकते हैं एक समय के बाद उस perfume की जो color है, वो कुछ reddish हो जाएगा क्योंकि रोशनी के साथ इसकी एक reactions होती है, यह nitrogen group के जो musk है इन चीज़ों की तो यह reactions को रोखने के लिए आपको antioxidant डालना होगा पर हर जगा पे वो होता नहीं है मतलब antioxidant डालने के बाद भी कभी-कभी यह issue रह जाता है so be careful body perfume को बनाने वाले लोगों को मैं बोलना चाहूंगा कि musk embrate, musk ketone, musk xylol जो भी इस category के musk है, nitrogen category के इनको थोड़ा avoid करके चले खास जरूरत हो तब भी इससे वाल करे वो भी dilution में फिर आता है last वाला देखिए यह है aquatic kit इस पर आपको मिलता है केलाउन, flodalozone और ambroxan, ambroxan बहुत ही गीमती के केलाउन, केलाउन 10% का 25 ग्राम, flodalozone इसका भी 10% का 25 ग्राम ambroxan का भी 10% का 25 ग्राम टोटल कीमत है 1100 एक हजार एक सो रुपए शायद last वाले का मैंने तब इसके पहले जो था, musk वाले का मैंने बता है नहीं था जो यह musk वाले का 950 था तो यह जो चीजे है, मतलब यह जो इनको अगर आप एक साथ लेना चाहे सारे चीज़ों को, तो यह आपको टोटल पैक, चार अलग-अलग फिक्सिटिव को एक साथ मिला के पड़ता है 2500 रुपए 2500 तो आप लोग तो जानते ही हैं दोस्तों, जो भी अरोमा केमिकल्स की डील हम करते हैं यह सारे हमारे देक रेक में होता है और काफी जाच परकने के बाद ही अरोमा केमिकल्स को हम खरीतते हैं और आपको भी सप्टाई करते हैं कुछ-कुछ चीज़े बाहर से हम डायरेकली इंपोर्ट करते हैं कुछ चीज़े, मेरे जो डीलर है यह बड़े डीलर से लेते हैं अर्थात, बोम्बे में या फिरमानली जी दिल्ली में जो बड़े कमपनी से हैं, बहुत ही बड़े कमपनी वोन लोगों ने डायरेकली इंपोर्ट किया है केमिकल को बाहर से अब उस केमिकल को फिर मेरे डीलर साब ने खड़ीदा है and we forward this to you तो यह जो केमिकल्स है, जो भी हम आपको देने वाले है they are all quality tested material और बाहर से जो भी चीज़ हम लेते हैं उन कमपनी के हम COA, Certificate of Analysis को देखके ही खड़ीते है तो देर मत कीजिए दोस्तों अगर आपको यह आरोमा केमिकल्स चाहिए तो आप मुझे call कीजिए मेरा number है, संपर्क कीजिए कोई advice भी चाहते है, तो भी संपर्क करे और perfume की अगर formulas मुझसे लेना है तो उसकी कीमत मैं आपको बता दूँगा और मेरा classes भी है अलग से perfume making सिखाने के लिए आप चाहे तो उसमें भी जॉइन कर सकते है अब फोन कीजिए, मैं आपको डीटल बता रहा हूँ और इस वीडियो को like, share और subscribe करना मत भूलिए चैनल को आप support कीजिए मेरे वीडियो को like करे maximum number में share करे thank you दोस्तो, thanks for watching